Welcome back to another video. आज मैं आपके साथ इस टॉप की cutting and stitching की वीडियो शेयर करूंगी। वीडियो को आपने लाइक एंड शेयर करना है। अगर चैनल पर है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Jhabla स्टाइल में मैं ये टॉप बना रही हूँ, तेरह साल की बच्ची के लिए बनाऊंगी। टोटल फैब्रिक मैंने ढाई मीटर लिया है। आप इस डिज़ाइन को सिंपल फैब्रिक पे भी बना सकते हैं। इस टॉप की तैयार लेंथ मैंने पैंतीस इंच रखनी है। नौ इंच की मैं यॉक बनाऊंगी। छब्बीस इंच का मैंने तैयार घेरा बनाना है। छब्बीस में मैं चार इंच एक्स्ट्रा ऐड करूंगी। आपका भी जितना लंबाई में घेरा आपने तैयार रखना है उसमें तीन से चार इंच आपने एक्स्ट्रा लाजमी ऐड करना है, क्योंकि जब आप कटिंग करेंगे तो ये ना हो लेंथ कम पड़ जाए। तो मैंने तैयार लंबाई में घेरा छब्बीस रखना है तो तीस इंच लिया है और चौड़ाई इसकी टोटल छत्तीस इंच है। फोल्डेड मेरे पास ये अठारह इंच आ रही है। चौड़ाई में आप फैब्रिक को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है। अब नीचे से टोटल इसकी चौड़ाई घेरे की 18 इंच आ रही है, तो ऊपर से भी 18 इंच ही थी, मैंने 4 इंच कम कर दी है। ऊपर से मैंने इसको 14 इंच रखा है और नीचे से घेरा मैंने 18 इंच ही रखा है, क्योंकि ऊपर वाली साइड पे मैंने इतनी ज़्यादा चुनटें नहीं डालनी। अगर आप ज़्यादा चुनटें डालना चाहते हैं तो आपकी अपनी चॉइस है। इस फैब्रिक की मैंने यॉक बनानी है जिसकी लेंथ मैंने 10 इंच ली है और चौड़ाई इसकी मैंने अपने तीरे के अकॉर्डिंग ली है। सेंटर में मैं साढ़े नौ इंच पे निशान लगाऊंगी और स्लीव्स वाली साइड पे मैं छः इंच तक निशान लगा के राउंड शेप ड्रॉ करूंगी। ऐसे राउंड शेप ड्रॉ करके एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने कट कर देना है। अब मैंने ऐसे घेरा लिया है, घेरे के ऊपर इसको मैंने ऐसे रखना है। जिस साइड पे फिटिंग की सिलाई होगी इस साइड पे तकरीबन मैं ढाई इंच तक निशान लगाऊंगी। ये वाला जो मैं ढाई इंच तक निशान लगा रही हूँ, यहाँ पे हम राउंड शेप में आर्म होल ड्रॉ करेंगे। इसको मैं ऐसे ऊपर की साइड रखूँगी बढ़ा के और इसको फॉलो करके ऐसे राउंड शेप ड्रॉ कर दूँगी घेरे के ऊपर। अब ये वाली जो घेरे पे मैंने राउंड शेप ड्रॉ की है इसको फॉलो करके ये एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने सेंटर से कट कर देना है। यॉक को घेरे के ऊपर ऐसे हाफ इंच तक बढ़ा के रखूँगी क्योंकि ये वाला फैब्रिक सिलाई में कवर हो जाएगा। अब लेंथ आप देखें छत्तीस इंच आ रही है, पैंतीस इंच मैंने तैयार रखनी है, एक इंच सिलाई में चला जाएगा। ये सेंटर वाला फैब्रिक चुंटों में कवर हो जाएगा। अब ऊपर से यॉक की चौड़ाई मैंने अपने तीरे के अकॉर्डिंग ली थी सात इंच, टोटल चौदह इंच तीरा मैंने रखना है, उसका हाफ सात इंच आ रहा है। लंबाई में भी मैं ऐसे सात इंच तक निशान लगाऊंगी और ये जो ढाई इंच तक मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है यहाँ से ऐसे राउंड शेप ड्रॉ कर देनी है आर्म होल के लिए और इस फैब्रिक को ऐसे कट कर देना है। यहाँ सेंटर से फिटिंग की सिलाई आ जाएगी, ये वाला फैब्रिक चुंटों में कवर हो जाएगा। तो ऐसे इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने चुंटों में कवर करना है। पहले मैं यॉक के बॉटम पे लेस लगाऊंगी, उसके बाद मैंने इसको घेरे के साथ जोड़ देना है। इस डिज़ाइन में मैंने ये लेस ली है। सीधी साइड पे लेस को ऐसे उल्टा करके रखना है और लेस का ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसके किनारे पे सिलाई लगा देनी है।
लेस लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को उल्टी साइड पे फोल्ड करके प्रेस कर दिया है। अब योक को घेरे के साथ जोड़ना है। ऐसे तीन इंच तक मैं सिलाई लगाऊंगी। उसके बाद मैंने चार प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स का रुख मैंने अंदर की साइड रखना है। सेंटर में मैं बूट पाइपिंग लगाऊंगी तो डेढ़ इंच का मैंने यॉक के सेंटर से गैप छोड़ना है। स्टिक पेपर लगा के मैंने पाइपिंग लगानी है। तो ऐसे मैं ये सेंटर में डेढ़ इंच का निशान लगा दूंगी और इसकी दोनों साइड पे चार चार प्लेट्स डाल दूंगी और एक्स्ट्रा फैब्रिक को चुंटों में कवर कर दूंगी। तो ऐसे आप देखें सेंटर में मैं डेढ़ इंच का गैप छोड़ूंगी और इस साइड पे भी चार प्लेट्स डाल दूंगी। यॉक को घेरे के साथ मैंने जोड़ दिया है। दोनों साइड पे ये चार चार प्लेट्स डाली हैं। सेंटर में ये जो डेढ़ इंच का गैप छोड़ा है, अब ये मैंने चौड़ाई में डेढ़ इंच स्टिक पेपर लिया है जिसको सेंटर में पेस्ट करना है। ऊपर नेक से लेके नीचे दामन तक मैं इसको पेस्ट करूंगी। ऐसे स्टिक पेपर को पेस्ट करने के बाद सेंटर से ऐसे मैं कट लगाऊंगी। अब ये वाली जो डोरी वाली पाइपिंग होती है, इसकी साइड से मैंने डोरी निकाल दी है। इसकी चौड़ाई दो इंच है। इसको मैं ऐसे नीचे रखूँगी और जितनी चौड़ी मैंने पाइपिंग लगानी है उस हिसाब से सिलाई लगाऊंगी। तो इतनी चौड़ाई में मैंने ये सिलाई लगाई है। अब इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने ऐसे फोल्ड करके प्रेस करना है ताकि एक ही सिलाई में ये सारा फैब्रिक कवर हो जाए। तो ऐसे आप देखें फैब्रिक को मैंने फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। अब पाइपिंग के किनारे पे सिलाई लगा लूँगी। दोनों साइड पे मैंने पाइपिंग लगा दी है। घेरे वाली साइड पे तकरीबन मैं दस इंच का कट रखूँगी और ऊपर से मैंने नेक रखना है साढ़े पाँच इंच, तो उस हिसाब से ये मैंने निशान लगाया है। सेंटर में एक्स्ट्रा फैब्रिक लगा के मैं इस कट को बंद कर दूँगी। डेढ़ इंच चौड़ा मैंने ये फैब्रिक लिया है। फोल्ड करके मैं ऐसे नीचे रखूँगी और पाइपिंग के किनारे पे सिलाई लगा दूँगी।
सेंटर में मैंने ये एक्स्ट्रा fabric स्टिच कर दिया है। अब सबसे पहले मैं घेरे पे लेस लगाऊंगी। आप चाहें तो घेरे को सिंपल भी फोल्ड कर सकते हैं। मैं ये वाली लेस लगाऊंगी। ऐसे एक इंच तक पलटे को सिलाई लगाऊंगी। अब fabric के सीधी साइड पे ऐसे लेस को मैं उल्टा करके रखूंगी। यहाँ कॉर्नर से लेस को ऐसे मैं फोल्ड करके रखूँगी और इसके ऊपर पलटा रख के किनारे पे सिलाई लगा दूँगी। अब पलटे को ऐसे उल्टी साइड पे फोल्ड करके मैं सिलाई लगा लूँगी। आप चाहें तो हाथ की मदद से तुरपाई भी कर सकते हैं। फ्रंट और बैक के घेरे पे मैंने पलटे के साथ ये लेस लगा दी है। अब मैंने नेक बनाना है। नेक को मैं राउंड शेप में बनाऊंगी। स्टिक पेपर लंबाई और चौड़ाई में मैंने सात इंच लिया है। सेंटर से इसको मैं फोल्ड करूंगी। नेक की टोटल चौड़ाई छः इंच है, उसका हाफ मैं तीन इंच पे निशान लगाऊंगी और लेंथ मैंने रखनी है साढ़े तीन इंच तैयार। हाफ इंच उसमें एक्स्ट्रा ऐड करूंगी जो सिलाई में जाएगा, तो चार इंच लंबाई में मैंने निशान लगाया है। अब ऐसे एल शेप ड्रॉ करके मैंने नेक को राउंड शेप देनी है। अब ये वाली जो राउंड शेप ड्रॉ की है, यहाँ सेंटर से एक्स्ट्रा fabric कट कर दूंगी। ऐसे एक्स्ट्रा fabric कट करने के बाद साइड से हाफ इंच पेपर छोड़ के एक्स्ट्रा कट कर दूंगी। तो ऐसे मैंने ये नेक कट कर लिया है, सेंटर से इसको मैंने कट कर दिया है। अब दोनों साइड पे इसको मैं ऐसे रख के पेस्ट कर दूंगी और सेंटर से एक्स्ट्रा fabric कट कर दूंगी। तो इस तरह से आप देखिए स्टिक पेपर को मैंने सेंटर में पेस्ट करके एक्स्ट्रा fabric कट कर दिया है। अब इसके अराउंड मैंने पाइपिंग लगानी है, तो उसके लिए मैंने ये अरेब पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई डेढ़ इंच है। फोल्ड करके इसको मैं नेक के अराउंड सिलाई लगाऊंगी। जितनी बारीक हमने पाइपिंग लगानी है उस हिसाब से सिलाई लगाएंगे।
यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक मैं कट करूँगी हाफ इंच छोड़ के। अब ये वाला जो हाफ इंच फैब्रिक है इसको मैं ऐसे फोल्ड करके सिलाई लगाऊंगी। इस साइड से भी मैंने पाइपिंग को ऐसे अंदर की साइड फोल्ड करके सिलाई लगानी है। इस तरह से ये कॉर्नर सफाई के साथ आएगा। तो ऐसे राउंड शेप में मैंने ये अरेब पट्टी स्टिच कर दी है। अब इसको उल्टी साइड पे फोल्ड करके मैंने पाइपिंग के किनारे पे सिलाई लगानी है। नेक के अराउंड मैंने पाइपिंग स्टिच कर दी है, बहुत सफाई के साथ आई है। नीचे से भी आप देख सकते हैं एक्स्ट्रा फैब्रिक साथ ही कवर हो गया है। सेंटर में मैंने डेढ़ इंच का कट छोड़ा है। अब बैक साइड पे मैंने अरेब पट्टी अटैच करनी है। बैक साइड को मैंने चौड़ाई में साढ़े पाँच इंच और लंबाई में दो इंच तक कट किया है। तो बैक साइड पे मैंने ये अरेब पट्टी स्टिच कर दी है। अब शोल्डर से मैंने फ्रंट और बैक को जोड़ देना है। शोल्डर से मैंने फ्रंट और बैक को स्टिच करने के बाद बैक साइड से अरेब पट्टी को भी मैंने सिलाई लगा दी है दूसरी साइड पे। अब मैंने फिटिंग की सिलाई लगानी है। दोनों साइड से फिटिंग की सिलाई मैंने लगा ली है। अब मैंने स्लीव स्टिच करने हैं। तो स्लीव्स की लेंथ मैंने अपने नाप के अकॉर्डिंग कट की है। मैंने तैयार लेंथ इनकी रखनी है अठारह इंच, उस हिसाब से कट की है। आपने अपने नाप के हिसाब से स्लीव्स की कटिंग कर लेनी है। फ्रंट साइड पे दामन की तरह मैं लेस लगाऊंगी। तो ऐसे फ्रंट साइड पे मैंने लेस लगा ली है। यहाँ से मैं फैब्रिक को ऐसे फोल्ड करके फिटिंग की सिलाई लगाऊंगी स्लीव्स को। फिटिंग की सिलाई लगा के मैंने ऐसे स्लीव्स को पलट लिया है। अब मैंने फ़्रॉक के साथ स्लीव स्टिच कर देने हैं ऐसे राउंड शेप में। दोनों स्लीव्स मैंने स्टिच कर दिए हैं। सेंटर में मैंने तीन तीन इंच का गैप छोड़ के बटन लगा दिए हैं। ये इसकी फ़ाइनल लुक है। आपको इंशाल्लाह ये डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना है ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।